Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे mix veg की रेसिपी, बहुत ही टेस्टी बनते हैं और आसान तरीके से हम बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने पहले सब्जी ले लिया है। तो यहाँ पर मैंने लिया है capsicum. एक capsicum को मैंने ऐसे स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। एक आलू और एक फूलगोभी ले लिया है मैंने, एक गाजर और यहाँ पर मैंने ग्रीन मटर ले लिया है। ये मैंने फ्रोजन वाला लिया है, आप चाहे तो फ्रेश मटर भी ले सकते हैं। और यहाँ पर मैंने पनीर ले लिया है, पचास ग्राम जैसे होगा। इसको भी मैंने छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिया है। तो अभी हम सबसे पहले यहाँ पर ऑयल गरम कर लेंगे और यहाँ पर आलू को पहले फ्राई कर लेंगे हम, क्योंकि आलू को फ्राई करने में थोड़ा सा पकने में टाइम लगता है। तो इसलिए तीन से चार मिनट के लिए हम आलू को फ्राई कर लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। थोड़ा सा आलू भून जाएगा, उसके बाद यहाँ पर हम बाकी सब्जियों को डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने आलू को फ्राई कर लिया तीन से चार मिनट के लिए। अभी हम यहाँ पर गोभी को डाल देंगे और गाजर को हम यहाँ पर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने गोभी गाजर के डाल दिया और ग्रीन मटर और capsicum को हम बाद में डालेंगे, क्योंकि उसको पकने में बहुत ही कम टाइम लगता है। तो यहाँ पर मैंने बाद में ऐड करूँगी। अगर आप फ्रेश मटर ले रहे हैं तो इसी वक्त आप डाल दीजिए। और यहाँ पर हम डालेंगे नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ले लीजिए और इसको हम मिक्स कर लेंगे। और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको पकाना है। अच्छे से पक जाना चाहिए, आधा से ज़्यादा यहाँ पर सब्जी पक जाना चाहिए। तो इसको थोड़ा देर हम इसको पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए गोभी, आलू और ये गाजर भून चुका है अच्छी तरीके से। तो अभी हम इसमें डाल देंगे ये फ्रोजन मटर और capsicum को, और इसको भी हम दो से चार मिनट के लिए भून लेते हैं, या फिर अच्छे से कच्चापन चले जाए तब तक इसको भूनना है। ये जल्दी ही पक जाता है। तो यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से भून चुका है सब्जी वगैरह और ये पक चुका है, ऑलमोस्ट ये पक चुका है और थोड़ा सा कसर बाकी है, इसको हम मसाले में बाद में इसको पका लेंगे। तो यहाँ पर मैं आलू को एक कट करके दिखाती हूँ। तो देखिए आसानी से दब रहा है, तो ये अच्छी तरह से पक गया है और थोड़ा सा कसर है। तो अभी हम इसमें हम पनीर को फ्राई करेंगे। उसी ऑयल में मैं उसी कढ़ाई में मैंने पनीर को फ्राई कर लिया। इसको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा इसको फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इसको कच्चा भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं इसको थोड़ा सा भून लेती हूँ और उसको मैं ऐड करूँगी। तो यहाँ पर पनीर भी भून चुका है, इसको भी हम निकाल लेते हैं एक प्लेट पर। तो सारे पनीर को मैंने निकाल लिया एक प्लेट पर। यहाँ पर देखिए अभी उसी कढ़ाई में मैं मसाला बनाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने लहसुन की कलियाँ ले लिया है आठ दस और अदरक थोड़े से टुकड़े ले लिया है मैंने। इसको हम भून लेते हैं पाँच से दस सेकंड के लिए। उसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे एक प्याज, इसको भी मैंने रफली चॉप कर लिया है, इसको भी भून लेते हैं हल्का सा।
बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा भून लेंगे। अभी हम यहाँ पर डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर दो टमाटर ले लिया है, इसको भी मैंने इसे रफली चॉप कर लिया है, क्योंकि इसको हमें पीसना है तो बहुत ज़्यादा अच्छे से नहीं कटना है। तो यहाँ पर मिक्स कर लिया। अभी हम डालेंगे काजू, चार पाँच काजू ले लिया है, इसको भी मिक्स कर लेते हैं। काजू डालने से सब्ज़ी में अच्छा सा क्रीमीनेस आ जाता है। तो यहाँ पर देखिए टमाटर सॉफ्ट हो चुका है अच्छे तरीके से और अच्छी तरह से भून चुका है। अभी हम गैस का फ्लेम को बंद कर लेंगे और इसको हम एक ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसको पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसको ग्राइंडिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने निकाल लिया, इसको ठंडा होने के बाद ग्राइंडिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने ग्राइंडिंग कर चुका हूँ और इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। इसको साइड में रख लेते हैं। अभी उसी कढ़ाई में और थोड़ा सा मैं ऑयल गरम कर ली, दो टीस्पून के जैसा। अभी हम यहाँ पर डालेंगे एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक लौंग डाल दिया मैंने। अभी हम डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरा को अच्छे से क्रैकल होने देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे प्रिपेयर किया हुआ मसाला। इसको पहले थोड़ा सा भून लेते हैं, पाँच से दस सेकंड के लिए भून लेंगे। अभी हम जो मसाले बनाए थे, पेस्ट बनाए थे, उसी को डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी ऐड करके यहाँ पर मिला लिया। इसको मिक्स कर लेते हैं अभी। और इसको अभी बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि हमें भून चुके हैं प्याज टमाटर को, तो बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। तो यहाँ पर अभी हम डालेंगे नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लीजिए। हाफ टी स्पून हल्दी powder, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने गरम मसाला डाल दिया। इसको हम भी मिक्स कर लेते हैं और इसका कच्चापन चले जाने तक भूनेंगे। बस मसाला का कच्चापन चले जाए तब तक इसको भूनना है। और टमाटर प्याज वगैरह हम पहले से ही भून चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए मसाला अच्छी तरह से भून चुका है और इसका कच्चापन भी चला गया है। तो अभी हम इसी स्टेज पर हम डाल देंगे फ्राई किया हुआ सब्जी को। तो यहाँ पर मैंने सारे सब्जी को एक ही बार में डाल दिया। इसको भी मिक्स कर लेंगे हम और मसाले के साथ थोड़ा देर हम इसको पका लेंगे। और पनीर फ्राइड किया हुआ पनीर को भी हम यहाँ पर डाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने पनीर को भी डाल दिया। आप चाहे तो इसे कच्चा भी ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर बीन्स वगैरह भी आप डाल सकते हैं फ्राई करके। तो यहाँ पर हम मिक्स कर लेंगे और मसाले के साथ और चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर ढक करके। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और इसको ढक करके हम पकाएंगे चार से पाँच मिनट के लिए। तो इसका अच्छा सा फ्लेवर आएगा, मसाले के साथ मिक्स हो जाएगा। तो तो यहाँ पर मैंने चार से पाँच मिनट पका लिया और ये सब्जी भून चुका है अच्छी तरीके से मसाले में। तो अभी हम इस स्टेज में डाल देंगे पानी। थोड़ा सा हम पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और यहाँ पर मैंने गर्म पानी का इस्तेमाल किया है, हाफ कप जैसा मैंने पानी डाल दिया। और यहाँ पर रोस्टेड वाला कसूरी मेथी वन टीस्पून मैंने डाल दिया। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ क्रीम एक टीस्पून। आपके पास क्रीम अगर नहीं है तो आप दूध की मलाई भी ऐड कर सकते हैं।
और इसको मिक्स कर लेंगे हम और ढक करके और तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे, या फिर आलू गोभी जब तक ना पक जाए तब तक इसको अच्छी तरह से पका लेना है। तो यहाँ पर हम ढक लेते हैं और तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छी तरह से पक चुका है और इसका कंसिस्टेंसी देखिए थोड़ा सा लटपट टाइप का है। अगर आपको ड्राई पसंद है तो आप और थोड़ा आप ड्राई कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लटपट टाइप का रखी हूँ क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और थोड़ा गाढ़ा हो जाता है। लास्ट में हम डाल देंगे थोड़ा सा धनिया का पत्ता, इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और इसको मिक्स कर लेंगे और ये mix veg बनके रेडी है। इसको हम गर्मा गर्म अभी सर्व कर लेते हैं। और इसके देखिए कलर फीका लग रहा है ना, ये ठंडा होने के बाद इसका कलर और थोड़ा गाढ़ा हो जाता है। तो इसको हम अभी गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। तो देखिए कितना आसान है बनाना, इससे आप ज़रूर से ट्राई करिए। Thanks for watching, thank you.